नमस्कार, आज वीडियो में कवर करेंगे युवा kabaddi series 2024 का चौरानवे नंबर मैच जो खेला जाएगा Panchala Pride और aravalli Arrows के बीच में। इस वीडियो में हम डिटेल के साथ बात करेंगे हेड टू हेड स्टैट्स के बारे में, इसके बाद प्लेयर्स पोजीशन और बनाएंगे भाई स्टार्टिंग सेवन के साथ आपके लिए एक शानदार विनिंग टीम। तो वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लाइक के साथ आगे बढ़िएगा और मैच स्टार्ट होने से पहले आपको मुझे ज्वाइन करना है टेलीग्राम के ऊपर, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ऐसे मैचेस में बहुत सारे चेंजेस आफ्टर लाइनअप अनाउंस होने के बाद कर दिए जाते हैं, तो वहीं पर मिलेगा इस मैच का आपको फाइनल रिपोर्ट, फाइनल अपडेट और मैच ड्यूरेशन जाएगा भाई यहाँ से आज चालीस मिनट का। लास्ट मैच काफी कॉन्फिडेंस के साथ खेला था aravalli Arrows की टीम ने भाई, यहां से 40 और 28 के ऊपर समाप्त हुआ था और 12 पॉइंट के साथ एग्जैक्ट वॉन किया था यहां से aravalli Arrows की टीम ने। और आज भी बहुत ज्यादा आपको हाई कॉन्फिडेंस के साथ खेलती नजर आएगी, विनिंग परसेंटेज इसका काफी ज्यादा रहेगा और यहां से आपको भाई क्लियर हो जाएगा कि aravalli Arrows और Panchala Pride में कितना ज्यादा डिफरेंस आपको देखने को मिल सकता है। तो बात करते हैं यहाँ से भाई रिसेंट परफॉर्मेंस के बारे में। aravalli Arrows जिसके पास अब तक अगर रेस ट्रैक देखें तो अठवंजा परसेंट का चल रहा है, काफी ज्यादा मजबूत टीम है, चार सौ अट्ठावन रेड में भाई दो सौ क्लियर कर रही है, यहाँ से सक्सेसफुल जा रहा है, ठीक है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टीम है इसकी। इसके बाद जो टैकल स्ट्राइक रेट है वो जा रहा है भाई बयालीस परसेंट का, मतलब अच्छे डिफेंडर भी आपको यहाँ से मिल देखने को मिल जाएंगे, बट रेड के चलते से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टीम आपको देखने को मिलेगी। और वहीं अगर रिसेंट फॉर्म का पोजीशन देखें, अब तक भाई पंद्रह मैच खेला है, ग्यारह विनिंग आ रही है, अनप्रडिक्टेबल इसका तीन लॉस जा रहा है और एक मैच अब तक इसने टाई खेला है। एक मजबूत टीम, एक बढ़िया टीम और एक बढ़िया स्टार्टिंग सेवन के साथ आज आपको ये टीम खेलती नजर आएगी। वही Panchala Pride के पास रेडर काफी जबरदस्त आ जाते हैं, जो आपको सतवंजा परसेंट के स्ट्राइक रेट के साथ खेलती नजर आएगी। अब तक अगर टैकल रिकॉर्ड देखें तो भाई सत्तीस परसेंट के स्ट्राइक रेट के साथ यहां से इनके पास अब तक का टैकल स्टेटस है भाई। जे टीम के पास आपको रेडर बेहतरीन नजर आएंगे, डिफेंडर उतने ज्यादा बढ़िया नहीं है। और टैकल के मामला में aravalli Arrows के साथ अगर कंपेयर करें तो यहाँ से छह परसेंट यहाँ से इनका टैकल स्ट्राइक रेट कम जा रहा है। तो भाई अगर यहाँ से अगर आप जीएल के लिए खेलेंगे तो इनके आपको जो ज्यादा है वो रेडर ही ट्राई करने हैं। और अगर रिसेंट फॉर्म देखें सोलह में से जे यहाँ से आठ विनिंग कर रही है, आठ मैच इसका लॉस हुआ है। एक बैलेंस टीम आपको देखने को आज मिल जाएगी, बट विनिंग चांसेस इसके कम रहेंगे as compare to Aravalli Arrow. और यहाँ से बात करते हैं भाई अभी स्टार्टिंग सेवन के बारे में। तो अगर इनके रेडर देखें तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं, जिनमें मोहित शर्मा हैं जो आपको सेंटर में डिफेंस करते नजर आएंगे। राइट के रेडर हैं पैंसठ परसेंट इनका स्ट्राइक प्रतिशत आ रहा है, तो यहाँ से इंपॉर्टेंट है। इनके बाद राहुल कुमार जो लेफ्ट कवर पर खेलते हैं भाई, ऑलराउंडर के तौर पर डिफाइन किए जाते हैं, जो आपको टैकल और रेड दोनों से प्रॉफिट देते नजर आएंगे। लगभग चालीस का इनका दोनों का स्ट्राइक प्रतिशत आ रहा है भाई। और यहाँ से अगर बात करें अंकित कुमार के बारे में, कभी जो बहुत ज़्यादा अच्छा खेल जाते हैं, कभी खराब परफॉर्मेंस दे देते हैं, बट फिलहाल aravalli Arrows के खिलाफ इनका जब जब मैच होता है तो काफ़ी बढ़िया खेलते हैं। बावन परसेंट का अब तक इनका स्ट्राइक रेट है रेड के चलते। राइट के रेडर रहेंगे भाई, इनको भी हल्के में मत लीजिएगा। सुजीसा टैकल काफ़ी अच्छी करते हैं, रेड ज़्यादा करने का इन्हें मौका नहीं मिलता। फिलहाल राइट के रेडर आ जाते हैं तो आप ट्राई कर सकते हैं अगर आप कंफर्ट जोन से बाहर निकल कर खेलेंगे। और वहीं टैकल इतना अच्छा नहीं है इनका, वीक भी नहीं मान सकते क्योंकि यहाँ से रोहित कभी कभार बढ़िया खेल जाते हैं, बट विनय थोड़े से रिस्की बनेंगे जो कि आपको लेफ्ट कॉर्नर पर खेलते नजर आते हैं। सनी लाल उतने खास नहीं है, ज़्यादा एक्सपीरियंस प्लेयर नहीं है। आप ये रिसेंटली देखें तो चैलेंजर राउंड में इन्हें स्टार्टिंग सेवन में जगह मिला है और राहुल कुमार यहाँ से भाई बेटर ऑप्शन होगा, ठीक है। रोहित यहाँ से इंपॉर्टेंट बनेंगे क्योंकि ये पॉपुलर पिक में जाएंगे। विनय और सनी लाल को अगर कंपेयर करें राहुल कुमार के साथ में तो राहुल कुमार यहाँ से बेटर ऑप्शन है क्योंकि रेड और टैकल ये आपको दोनों तरफ से बेनिफिट देते नजर आएंगे। विनय कुमार और सनी लाल ये दोनों भाई यहाँ से रिस्की प्लेयर्स आएंगे। और बाकी बातें क्लियर करेंगे टीम बनाते टाइम, एक कर, एक बार आपको पॉज करके देख लेना है। और aravalli Arrows के पास आपको बड़े धुरंधर आज देखने को मिलेंगे और स्टार्टिंग सेवन में भाई ये टीम भी आज चेंजेस कर सकती है, उसका अपडेट आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा और जो प्लेयर जिसके साथ रिप्लेस किया जाएगा वहीं पर वो खेलेगा। और मुझे लगता है जसबीर निर्वाण ये आपको डेफिनेटली चेंज होते नहीं नजर आएंगे, ये लेफ्ट कॉर्नर पर हमेशा की तरह खेलेंगे। और इनके बाद राइट कॉर्नर पर है उन्नीस सैनी, दोनों भाई यहाँ से इंपॉर्टेंट हैं, ये भाई आपको ज़्यादा टैकल दिला सकते हैं। इनके बाद इनका जो राइट साइड है भाई, इनमें आपको गंगराम खेलते नजर आएंगे। राइट के रेडर हैं भाई, प्रतिशत देखिएगा यहाँ से रेड का स्ट्राइक रेट पचानवे परसेंट का जा रहा है, टैकल के मामले में छियालीस है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर बनेंगे। दीपक यादव जेबी भाई इन्हीं के टक्कर के प्लेयर आ जाते हैं। अब तक अगर स्ट्राइक रेट देखें रेड के चलते तो कर रहे हैं भाई यहाँ से साठ प्रतिशत और टैकल में आगे हैं दो कदम गंगराम के मुकाबला में, पचास का इनका टैकल स्ट्राइक रेट जा रहा है। तो ये राइट पोजीशन भाई इसका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहीं से आपको ज्यादा फैंटेसी पॉइंट मिलेंगे। और इनके बाद अगर लेफ्ट साइड से देखें अनुज यादव हमेशा की तरह आज अगेन पॉपुलर पिक में जाएंगे। यहाँ से आज इनका भाई रेट टच आपको इजीली आठ प्लस का देखने को मिल जाएगा। राइट के रेडर है और उनहत्तर परसेंट का इनका स्ट्राइक प्रतिशत जा रहा है भाई, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और राकेश सिंह जी अगेन एक बड़े प्लेयर हैं, बट इनको आप जीएल के लिए ट्राई कर सकते हैं, हेड टू हेड एसएल के लिए उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं बनेंगे। एक एवरेज प्लेयर आपको जुबराज चौधरी देखने को मिल जाएंगे, आज एक एवरेज प्लेयर है भाई, ज़्यादा फैंटेसी स्कोर इनसे एक्सपेक्टेशन मत कीजिए। अगर आप कंफर्ट जोन से बाहर निकलकर कोई रिस्की टीम क्रिएट करेंगे वहीं पर इनको ट्राई कीजिएगा, जो लेफ्ट साइड से आपको रेड करते नजर आ जाएंगे भाई। तो ये होगा aravalli Arrows का यूनिक और बढ़िया स्टार्टिंग सेवन का कॉम्बिनेशन। ये टीम आज दो ऑलराउंडर के साथ खेलेगी भाई, यहाँ से दीपक यादव और गंगाराम दोनों खेलते हैं, दोनों को ट्राई कीजिएगा। फिलहाल अभी बात करते हैं भाई विनिंग टीम के बारे में। दोस्तों दोनों टीमों के पास रीडर काफी अच्छे हैं, यहीं से आपको आज ज्यादा फैंटेसी पॉइंट मिलने वाले हैं। फिलहाल यहाँ से मैं अनुज यादव को ट्राई करूंगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है भाई। इनके बाद मैं अंकित को लेने वाला हूँ, दोनों यहाँ से इंपॉर्टेंट है। और शर्मा भाई अगर स्टार्टिंग सेवन में आ जाते हैं तो ये भी यहाँ से इंपॉर्टेंट बनेंगे। चौधरी सोडे से एवरेज प्लेयर है भाई, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट अगर देखें तो इनका छप्पन परसेंट का यहाँ से स्ट्राइक रेट आ रहा है रेड के चलते। लेफ्ट के रेडर हैं तो आप अगर ट्राई करेंगे और ये अच्छा कर जाते हैं तो आपको रैंक करने का मौका यहाँ से मिल जाएगा। बाकी लगभग ट्राइबल पिक हैं, स्वांस और टीएम दोनों के भाई स्टार्टिंग सेवन में आने के जो चांसेस हैं बहुत ज़्यादा कम है। फिलहाल अभी के लिए ये दो रेडर ट्राई करेंगे। और यहाँ से भाई अगर ऑलराउंडर देखें तो चेतन कुमार चौधरी इंपॉर्टेंट बनेंगे अगर खेलने आते हैं। और इनके बाद लीला राम सिंह भाई एक के बाद एक मैच में सब्स्टिट्यूट की पिक में आते हैं, एक मैच स्टार्टिंग सेवन से बाहर चले जाते हैं, खेलने के इनके आज कम चांस है, तो यहाँ से मैं गंगराम को लेने वाला हूँ। चौधरी अगर सब्स्टिट्यूट की पिक में जाएंगे तब भी भाई यहाँ से इंपॉर्टेंट बन जाएंगे आपके लिए। और बाकी लगभग जा रहे हैं यहाँ से भाई आपके लिए ट्राइबल पिक के लिए। और अभी बात करते हैं भाई यहाँ से डिफेंस के बारे में। अरुण कुमार सैनम अगर खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट है, वैसे इनके स्टार्टिंग सेवन में आने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम है। सब्स्टिट्यूट की पिक में मेरे ख्याल से आज खेलेंगे, अगर ये सब्स्टिट्यूट की पिक में खेलते हैं तो आप इनको ड्रॉप कर दीजिएगा। जसवीर सिंह काफी इंपॉर्टेंट है, इनके बाद रोहित काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अनुज सैनी काफी इंपॉर्टेंट है, ये तीनों भाई यहाँ से काफी इंपॉर्टेंट है। पंचम सिंह को आप मिनी जीएल के लिए ट्राई कर सकते हैं।
और इनके बाद नीचे से कोई खास प्लेयर नहीं है भाई, और कोई नहीं खेलेगा यहाँ से, ठीक है। ये होगा गाइस आज का हमारा प्रेडिक्टिव। और कैप्टनसी ऑप्शन में आज मैं ट्राई करने वाला हूँ यहाँ से भाई अगर चेतन खेलते हैं तो इनको क्या ट्राई करेंगे। फिलहाल अगर इनके खेलने के चांसेस कम है तो यहाँ से गंगराम को मैं ट्राई करूंगा और न्यू सैनी को मैं यहाँ से वीसी ट्राई करने वाला हूँ। अगर आप जीएल के लिए खेलेंगे भाई अनिल कुमार को ट्राई कर सकते हैं, रोहित इंपॉर्टेंट बनेंगे और इनके बाद आप जसवीर सिंह को ट्राई कर सकते हैं जीएल के लिए। जो होगा दोस्तों आज का हमारा फाइनली प्रेडिक्ट टीम और डेफिनेटली आज की जो लाइनअप है भाई उनमें आपको चेंजेस डेफिनेटली देखने को मिलेगा, तो उसका अपडेट आपको टेलीग्राम पर मिलेगा। अगर चेंजेस नहीं होते हैं लाइनअप में तो इसी टीम के साथ हम खेलेंगे आज का मैच, और अगर चेंजेस होगा तो अपडेट मिलेगा टेलीग्राम के ऊपर। जो टीम आपको देते हैं भाई हमेशा खोल लगाते हैं, हारेंगे साथ में जीतेंगे भी साथ में।